हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल अजय पांडे लेक्सेट्स में आज हम लोग क्वास्टेंथ मैथ में प्रशनावली 7.2 को सुरू करने जा रहे हैं हमारा जो अध्याय साथ है वो निर्देशांग जामिती है और इस लेशन से बोर्ड एक्जाम में 100% question आते हैं तो हम लोग प्रशनावली 7.2 को सुरू करने जा रहे हैं लेकिन 7.2 को सुरू करने से पहले हम लोगों को 7.2 के लिए कुछ फार्मूले समझे होंगे तो उन फार्मूलों पर पहले हम discuss कर लेते हैं उसके बाद हम सीदे प्रशनावली के जो question होंग करेंगे और इस विडियो में हम लोग पहले तो सुत्र को समझेंगे उसके बाद से हम उन शुत्रों पर सवाल को हम करेंगे इसमें हम ncrt के लावा अरिहन्त और राजिव प्रकासन जो यह दो टॉपिक है प्रहशनली7.2 के लिए जो सूत्र पढ़ना है वो हमको पढ़ना है विभआजन सूत्र और विभाजन देखे कैसा करना है तो रेखा खंड का अंतः विभाजन तो शुरू करते हैं कि विभाजन शुत्र है क्या तो देखिए जैसे माल लेजिए कि ये एक रेखा है ठीक है ये एक रेखा है और इस रेखा के दोनों जो सिरे हैं इसके बिंदु दिये गा है माल लेजिए कि ये जो बिंदु है वो A है और ये बिंदु B है इस A का निर्देसांग X1, Y1 और B का निर्देसांग X2, Y2 है हम मान के चलते हैं कि जो रेखा AB है इसमें A का अन्रेशांग X1, Y1 और B का अन्रेशांग X2, Y2 है अब एक तीसरा बिंदू है जो इस AB रेखा के बीच में कहीं भी इधर है मान लेते हैं वो बिंदू C है तो ध्यान देजेगा कि यह जो बिंदू C जो है तीसरा जो बिंदू है यह रेखा खंड AB को दो भाग में विवाजित कर दिया अब ये अलग बात है कि ये बराबर नहीं है कई कंडिशन में हो सकता है कि ये दोनों बराबर हो फिलाल अभी हमारा बराबर नहीं है चाहें जो भी हो रेखा खंड जो A B है उसको C दो भागें बाट दिया और जो बटवारा हुआ उसमें हम माल लेते हैं कि इधर वाला भाग M है और इधर वाला भाग N है या कोई ज़रूरी नहीं है आपको इधर वाला M ले लेजिए और इधर वाला N रखिए ठीक है माल लेते हैं कि इधर वाला भाग M है इधर वाला भाग N है मतलब कि जो बिंदू C है वो रेखा खंड को M रेशियो N में भी भाजित किया है ध्यान देजिएगा M रेशियो N में मतलब बिंदू C के एक तरफ M भाग है और बिंदू C के दुसरे तरफ N भाग है मतलब कि यह जो AB रेखाखंड है, ये दो भाग में डिभाइड हो गया, M भाग एक तरफ, N भाग एक तरफ, तो ये जो बिंदु C है न, यही कहलाएगा विभाजन बिंदु, जो रेखाखंड को AB को बीच में से कहीं से दो भाग में बाट रहा है, तो ये जो बिंदु C है, यही विभाजन बिंदू और हमको इस विभाजन बिंदू का निर्देसांग ज्याद करना है कि आखिर विभाजन बिंदू होगा क्या तो हम माल लेते हैं कि विभाजन बिंदू का निर्देसांग कुछ होगा या ऐसे भी मान सकते हैं कुछ नहीं मानेगे तो डिरेक्टर लिख सक होते हैं कि बिभाजन बिन्दू जो अगर आप मान भी लेते हैं कि canon x y हमारा क्या बिभाजन है तो बिभाजन बिन्दू X Y equal to इसका फार्मूला होता है बिभाजन बिन्दू X Y equal to अब थोड़ा सा इसके concept को समझना है हम इस formula को सिद्ध करके भी दिखाएंगे तो पहले आप formula को समझे फिर इसको हम सिद्ध करेंगे आखिर समझेंगे कि formula कहां से आ रहा है तो विभाजन बिंदू का निरसांग हम को जानना है तो इसके लिद्धान देजेगा इधर वाला पहले m लेजिए m और इधर का x2 mx2 ठेक प्लस कीजिए इधर का n लेजिए n और इधर से x1 उठाईए nx1 तो जान देजेगा जब हम अनुपात इधर का लिए है तो एक बिंदू इधर से लिए इधर का बिंदू बटा दोनों अनुपातों का योग तो m प्लस n ध्यान देजेगा चुकि आप बिंदू निकाल रहे है न तब बिंदू में एक भूज होता है दूसरा कोटी होता है यह x x का मान यह है और y y का मान हम लिखने जा रहे हैं सेम कंडिशन रहेगा इधर का m लेगे तो इधर का y2 लेंगे m y2 प्लस इधर का n लेंगे तो इधर का y1 लेंगे n y1 बटा फिर दोनों का योग फल m प्लस n तो यह जो फर्मूला है यह है बिभाजन बिंदू केरिये सुत्र ठीख है और इसी शूतर का हम लोग परिशुक करेंगे और जो रिखाखंड का अंतर बिभाजन है मतलब की बिभाजन बिंदू का निरसां ज्यांत करेंगे इसी फर्मूले के साथ है तो बहुत असान फर्मूला है आप इसको परेलिख लेजिए और अब हम देखते हैं न कि फर्मूला वास्तों में आता कैसे है कैसे आगा यह तो माल लेजिए कि हमने बता दिया और अपने रट लिया तो फिर रटना नहीं हमको समझना भी है कि फर्मूला आफिर आया कैसे, क्यों यही फार्मुला आया है, क्यों कुछ और क्यों नहीं आ रहा है, तो हमको रटना नहीं हमको समझना है, तो हम इसको रफ कर रहा है, और इसको अब हम सिध्य करके लाएंगे, यह प्रूफ करेंगे क्या खिर यह फार्मूला क्यों आ रहा है फिर हम लोग एक साइज के प्रश्णों को हल करेंगे ठीक है तो इसको मिड़ाते हैं और एक हम फिगर ड्रा करेंगे फिगर बनाएंगे और उस चित्र की सायता से हम लोग विभाजन बिंदू का निर्देशां ग्यात करेंगे ठीक है देखिए यहाँ पर हमें चित्र बना रहे हैं एक सच वाई एक्ष ठीक है थोड़ा सीधा समझेगा इसको यह हमारा एक सच है यह हमारा क्या है वाई एक्ष है यह आप जानते हैं कि मूल बिंदू है मूल बिंदू को हम लोग समाने रूप से ओसे दिखाते हैं ठीक है यह मूल बिंदू है अब हम एक रेखा लेते हैं एब जैसा कि हम लोगों ने लिया था रेखा एबी तो वैसे ही एक रेखा में यहाँ पर ले लेते हैं एबी ठीक है लिए एक रेखा हम यहां पर ले लिए A और एक रेखा ले लिए B ठीक है एक रेखा हमने A भी ले लिया अब बिन्दु A का निर्देशांग हमने क्या माना था हमने माना था एक रेखा हमने भी बिन्दु A का निर्देशांग हमने माना था ठीक है बिन्दु A का निर्देशांग हमने क्या माना था x1 y1 और बिंदू b का निरे सांग x2 y2 हमने माना था और इसके दोनों के बीच में कहीं भी एक बिंदू c है जो इस रेखा को m ratio n मतलब कि एक तरफ m भाग है दुसरे तरफ n भाग है तो m ratio n अनुपात में क्या कर रहा है इसको बाट रहा है m ratio n में इसको बाट रहा है दो भाग हम बाट रहा है तो हमको इसी भी भाजन बिंदू c का निर्दे सांग्याद करना है ध्यान से समझेगा बिल्कुल इसी भी भाजन बिंदू c का निर्दे सांग्याद करना है और इस इस बिंदू का निरसांग x1 y1 है इसका सिधा मतलब है कि यहां पर यहां पर पहले हम x1 दूरी तय किये हैं x अक्ष पर x1 चले होंगे और y अक्ष पर हम लोग y1 चले होंगे यहां पर ऊपर ठीक है मतलब यह दूरी x1 है और यह दूरी y1 है तब जाके इस बिंदू का निरसांग बनेगा x1 y1 ठीक है और यहां पर x2 y2 का मतलब हुआ कि यहां पर देखिए x2 y2 का मतलब हुआ थोड़ा सा हमारा फीगर तिर्षा ना हो हम पर्यास करेंगी फीगर हमारा सिधा बने तो थोड़ा पर सिधा देख लेते हैं ठीक है चलिए यह सीधा बन गया यह थोड़ा सा टेरा बना है तो इसको भी सीधा कर लेते हैं ठीक है चलिए तो यह दूरी x1 यह दूरी y1 तो इस बिंदू का निरसांग हो गया x1 y1 अब ध्यान देजिएगा इस बिंदू का निरसांग यह दूरी x2 है यह पूरी दूरी x2 है और यह जो पूरा दूरी देख रहा है यह आपका y2 है यह दूरी कितना है y2 भूज कोटी पहले x अक्स पर हम चलते हैं फिर हम चलते हैं yx पर तो असा फ्रेम चेक कर लेते हैं कि कहीं यह बाहर तो नहीं जा रहा है चलिए सब ठीक है तो यह दूरी x2 यह दूरी y2 तब जाके इसका निरसांग बनता है x2 y2 इतना ठीक है अब जो बिंदू c है बिंदू c का भी तो कुछ निरसांग होगा और उसी को हमको ग्याद भी करना है तो हम माल लेते हैं कि बिंदू c का जो निरसांग है वो xy है माल लेते हैं कि जो बिंदू c है इसका निरसांग xy है xy ठीक है तो बिंदू c का निरसांग इस बिंदू का निरसांग xy होने का मतलब है कि इसका निरसांग xy होने का मतलब है कि ये दूरी x होगा ध्यान दीजिएगा ये दूरी यहां से ये दूरी x और जो उपर अब देख रहा है ये दूरी पूरी yy है है ये दूरी कितना है y ये दूरी x ये दूरी y तब जाके इस बिंदू का निरसांग बनेगा xy ठीक है इतना तो समझ रहा है अब हम क्या करते हैं कि यहां से इसको मिलाते हैं हम ये दूरी ग्याद करना चाहते हैं ये दूरी तो इस दूरी को और ग्याद करें तो अब ध्यान दिजिएगा कि यहां से यहां तक न टोटल दूरी x है और ये दूरी x1 है तो इस टोटल दूरी में से ये दूरी घटा द यह जो दूरी है यह पूरा X है इसमें से X1 घटा देंगे तो यह दूरी बचेगा वही तो यह होगा पूरा दूरी Y तो Y में से Y1 घटा देंगे तो हमको यह दूरी मिल जाएगा जिसको हम बोलेंगे जिसको हम क्या बोलेंगे Y-Y1 जान देजिएगा यह पूरी दूरी Y है और यह दूरी Y1 है तो Y में से Y1 घटा दिये तो यह बच गया कितना तो Y-Y1 तो यह दूरी मिल गे हमको y-y1, अब हमको इसका कुछ नाम देना पुलेगा, इसका नाम थोड़े दर के लिए d दे देते हैं, ठीक है, और सेम चीज हम यहां करने वाले हैं, ऐसे, सेम चीज यहां करने वाले हैं, तो इस दूरी को थवासान निकालते हैं, कि अफिर यह दूरी कितना है, तो ध्यान यह निकलेगा x2-x, थ्यान से समझेंगे, तो अच्छा समझना हैगा, यहां से देखिए, यह जो पूरा दूरी है, यह आपका x2 है, और यह दूरी पूरा x है, तहीं x2 में से x को निकाल देगे, तो यह दूरी बचेगा x2-x, अब हम थ्यान सा इस दूरी को देख लेते है यह जो दुरी है, देखें, पूरा दुरी y2 और यह दुरी y, तो हम y2 में से y घटा देंगे, ध्यान देजेएगा पूरा दुरी y2, आईए उसमें से यह दुरी y घटा देंगे, ति यह दुरी मिल जाएगा, और इस बिंदु को फ्राश्म, नाम दे देएगे यह। तो अब आपके पास दो त्रिभूज दिखाई दे रहा हैं और दूरी हमने समझा दिया कि यह x-x1, y-y1, x2-x, y2-y यह हमने दूरी आपको समझा दिया अब हमको देखिए इसी बिंदू का निरसांग ज्याद करना है तो इन दोनों त्रिभूजों की हम सहायता लेंगे अब देखिए यह जो त्रिभूज है न इसमें यह भूजा आपका हुजागा x-x1, यह भूजा y-y1 और यह जो भूजा है ac, ac equal to m यहाँ ce देखेंगे तो x2-x, be देखेंगे तो y2-y और cb देखेंगे तो n तो यह हमने दो त्रिभूज देख लिया अब इन दोनों त्रिभूजों की सहायता से हम लोग इसके जो बिंदू c है उसका निरसांग ज्याद करेंगे तो पहले हम देखते हैं कि इन दोनों त्रिभूजों में कुछ बराबर तो नहीं है तो इन दोनों त्रिभूजों में हमको एक चीज बराबर दिख रहा है और वो यहां का कोण दिख रहा है बराबर 90-90 डिगरी तो जो दोनों त्रिभूज है इन दोनों त्रिभूजों मे एक कोण क्या हो गया, बराबर हो गया, ठीक है, एक कोण बराबर हो गया, साथी साथ, हम दोनों यह जो रेखाए हैं ना, सीधा लिये हैं, मतलब एक सक्ष के समानतर, एक सक्ष के समानतर, तो यह रेखा भी एक सक्ष के समानतर है, यह एक सक्ष, यह इसके समानतर, यह एक के समांतर है इसलिए ये दोनों के आपस में क्या होगी समांतर होंगी और जब ये दोनों के आपस में समांतर होंगी तो ये काम करेगा तिर्यक रेखा का और आप जानते हैं कि जब दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा कारता है तो संगत कोड बराबर होते हैं तो ये क त्रिफूज में यह और यह दोनों कोड़ इस त्रिफूज के इस और इस इन दोनों कोड़ों के बराबर हो गया और आप जानते हैं कि जब किसी त्रिफूज में कोई भी दो कोड़ बराबर हो जाए तो तीसरा कोड़ स्वता बराबर हो जाता है और इस प्रकार त्रिफूज समरूप हो जाता है आप पढ़े होंगे त्रिफूज का जो लेसन है उसमें ये पढ़ाए गया होगा अभी हमने इस लेसन को नहीं पढ़ाए त्रिफूज को हम इस लेसन के बाद त्रिफूज को सुरू करेंगे ठीक है तो आप सिदे से वियाद रखिए कि किसी त्रिफूज में अगर दो कोड़ बराबर हो जाए तो त्रिफूज को समरूप बोलते हैं तो हम कहा सकते हैं कि चित्र के अनुसार चित्र के अनुसार त्रिफूज ए डी सी त्रिफूज ए डी सी समरूप त्रिफूज C-E-B तिर्भूज C-E-B ठीक है? तो जब दोनों तिर्भूज समरूप हो गए तो आप जानते हैं कि समरूप तिर्भूज में एक नियम होता है कि जब तिर्भूज समरूप हो तो उनके संगत भुजाओं के अनुपात बराबर होते हैं तो संगत भुजाओं के अनुपात मतलब की बड़े वाले में का एक भुजा बटा, छोटे वाले में का एक भुजा तो बड़े वाले में का एक भुजा लेते हैं AD To realize that AD BY इसमें का AD लेंगे तो इसमें का लेते हैं CD तिसमें का लेना पड़ेगा BE, तो CD बटा BE, बहुत अच्छा टॉपिक है यह, और इसमें का अगर आपको कौन लेना पड़ेगा न, AC तिसमें का लेना पड़ेगा CB, तो AC बटा CB, AC बटा CB, तो यह एक प्रमे है, ठीक है, और प्रमे की सायता समने देख लिया, कि इस त्रिभूज के दो कौन, इस त्रिभूज के दो कौन के बराबर है, तो तीसरा सौता बराबर होगा, और जब त्रिभूज के तीनो कौन बराबर हो जाते हैं, तो इस त्रिभूज को समरू बटा CE equal to CD बटा BE equal to AC बटा CB ठीक है इनका हम मान रखते हैं ठीक है मान रखिए AD का मान रखिए AD equal to X minus X1 AD equal to है X minus X1 बटा CE CE पर देखे CE CE है X2 minus X CE है X2 minus X equal to CD CD by BE CD रखिए CD है Y minus Y1 तो रखते हैं मान Y minus Y1 बटा BE है BE Y2 minus Y Y2 minus Y Y2 minus Y ठीक है equal to अब देखिए AC AC बटा CB तो AC जो है YUM है और CB कितना है यान है तो यह हो गया M by N ठीक है तो यह तो हो गया मान रखा गया अब हम देख रहा है कि यहाँ अनुपाद यहाँ अनुपाद और यहाँ अनुपाद तीनों के तीनों आपस में क्या है बराबर है तो एक बार हम पहला और तीसरा लेते हैं तो लिखेंगे उपरोक्त से इसको आप equation number 1 बना लेजिए और उपरोक्त से एक बार पहला और तीसरा को लेजिए तो उपरोक्त से x minus x1 बटा x2 minus x equal to m by n ठीक है m by n अब तिरे अग गुणा कीजिए तो आप तिरे अग गुणा करेंगे न तो n का गुणा x में nx n का गुणा x1 में तो minus nx1 equal to यहां से तिरे अग गुणा करेंगे तो mx2 mx2 दोन में गुणा होगा और mx minus mx और हम x को एक तरफ करना चाहते हैं तो जो mx है आप इधर लेजिए तो देखिए mx minus का mx आया तो plus का mx हो गया equal to इधर आपका है mx2 और इधर का जो minus nx1 है ना इसको लिएक इधर रख देते हैं तो इप हो जाएगा plus nx1 धान देजिएगा nx वही nx है mx2 वही mx2 है बस minus का mx इधर ले दिया है तो plus हो गया है और minus का जो nx है वो इसको इधर लेगा चल गया है तो nx1 हो गया है ठीक है अब यहाँ पर हम x कामन कर देते हैं तो x कामन करेंगे तो यहाँ से बचेगा n यहाँ से बचेगा m और इधर mx2 plus nx1 ओके और अब हम यहाँ से x कामन निकालेंगे ठीक है एक्स कामन तो x equal to n plus m चल जाएगा नीचे क्योंकि यहाँ पर गुड़ा है और नीचे जाएगा तो क्या हो जाएगा भाग हो जाएगा तो mx2 plus nx1 बटा n plus m ओके n plus m हम n plus m को हम m plus n भी तो लिख सकते हैं m plus n तो यह निकला x कामन ठीक है यह निकला x कामन ध्यान दीजिएगा x कामन निकला mx2 plus n x1 बटा m plus n यह निकला x कामन ठीक है मतलब कि भूज निकल गया भूज निकल गया अब हम देखिए अभी हम first को और third को equate के थे बराबर के थे पहला और तीसरा को अब हम दूसरा और तीसरा को बराबर करते हैं पुना पुना य-y1 y-y1 बटा y2-y y2-y equal to फिर से m by n m by n फिर गुणा करेंगे same process है फिर गुणा करेंगे तो n का गुणा करेंगे y में तो यह हो जाएगा y n y n minus y1 का गुणा करेंगे n में तो y1 n equal to m का गुणा करेंगे y2 में तो m y2 और m का गुणा करेंगे minus में minus y में तो minus m y ठीक है अब हम फिर से क्या करेंगे कि y को एक साइड में करेंगे और जो यहाँ पर देखीए y n दिख रहा और y y d दिख रहा है तो y को में एक साइड में करेंगे तो y n तो है यहाँ पर और minus का m y आएगा तब plus का m y हो जाएगा और इधर m y 2 तो है और minus का y 1 n जाएगा तब plus का y 1 n हो जाएगा यह इसी भूम कर सकते हैं धान दिजेगा plus y 1 n कहिए या n y 1 कहिए बात एक ही है उससे कोई फरक नहीं पड़ता है तो n y 1 हो गया अब जो है न यहाँ पर Y N और M Y इसमें Y common हो रहा है तो Y common हो रहा है तो बचर क्या रहा है N प्लस M बचरा है और इधर क्या है M Y 2 प्लस N Y 1 अब Y कमान निकालेंगे तो M Y 2 प्लस N Y 1 बटा N प्लस M क्योंकि N प्लस M यहाँ पर गुड़ा में है यह जाएगा तो क्या हो जाएगा भाग में हो जाएगा ठीक है अब Y equal to अब लिख सकते हैं M Y 2 प्लस N Y 1 बटा M प्लस N यह निकल गया Y कमान ठीक है यहाँ पर Y कमान हम लिख दे रहा है M Y 2 प्लस N Y 1 बटा M प्लस N तो यह जो देख रहा है न भूज कोटी यही है बिभाजन बिन्दू का निर्शांग अता अता बिभाजन बिन्दू कितना हो गया तो यह होगा M X 2 प्लस N X 1 बटा M 1 M प्लस N ठीक है भूज कोटी M Y 2 प्लस N Y 1 बटा M प्लस N तो यही फार्मूला हमने लिखा था ठीक है और इस तरह से आपकी बिभाजन बिन्दू का यह सूतर निकल गया M X 2 प्लस N Y 1 बटा M प्लस N ठीक है M X 2 प्लस N X 1 बटा M प्लस N और M Y 2 प्लस N प्लस N तो यह X का मान भूज है मारा यह भूज है और यह क्या है कोटी है ठीक है तो आप इसका एक बार स्क्रीन सॉट ले लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़के हम चित्र को थोड़ा सा मीटाना चाहते हैं अब देखिए थोड़ा सा टिकलाइन समझा दे कि अभी तो C हमारा बीच में नहीं है कल्पना कीजिए कि अगर C बीच में होता C अगर हमारा बीच में होता तो क्या M और N दोनों अलग अलग होते तो जवाब होगा नहीं अगर C हमारा ठीक बीच में होता तो M equal to N हो जाता अगर C ठीक बीच में होता यह देखा है और ठीक बीच में C है तो यह वाला हिस्सा इस वाले से क्या हो जाएक बराबर हो जाएगा अगर यह M है अगर यह N है अगर दोनों हिस्सा बराबर है मतलब M equal to क्या है यह तो अगर आपका विवाजन बिंदू मध बिंदू हो तो उस कंडिशन में M जो है N के बराबर होता है तो यहाँ पर थोड़ा सा हम इसको मिटा रहे हैं और इसको थोड़ा सा आगी बढ़ाते हाँ देखिया यदी बिभाजन बिंदू मध बिंदू हो यदि बिभाजन बिंदू मध बिंदू हो तो M equal to N हो जाता है M जो है N के बराबर हो जाता है तो उस कंडिशन में बिभाजन बिंदू में हम M के बदले में N रख सकते हैं बिभाजन बिंदू में जो निर्दे सांख हम निकालें यहाँ पर बिभाजन बिद्दु का निर्दे सांग बराबर हम क्या करेंगे कि M के बदले में N रखेंगे तो रखिए M के बदले में N तो N X2 हो जाएगा N X2 प्लस N तो N ही है N X1 N X1 हम क्या किया है M के बदले में N रखेंगे हैं ठीक है बटा M प्लस N तो M के बदले में N रखा जा रहा है तो N प्लस N हो जाएगा N प्लस N आगे देखिए M Y2 प्लस N Y1 है तो M के बदले में N रखा जा रहा है तो हो जाएगा N Y2 N Y2 प्लस N Y1 बटा M के बदले में N रख रहा है तो N प्लस N हो जाएगा N प्लस N और इस प्रकार इसमें से N कामन होगा थोड़ा सा हम बड़ा कोश्टक का परियूब करने जा रहे हैं तो इसमें से N अगर कामन होगा तो N बड़ा कोश्टक नहीं लगाईए चोटा कोश्टक नहीं लगाईए N कामन करेंगे तो X2 प्लस X1 बटा N और N 2N कमा इसमें से फिर N कामन करेंगे तो Y2 प्लस Y1 बटा N प्लस N 2N तो N से N कैंसिल N से N कैंसिल अब जो आया इसमें X2 प्लस X1 बाईटू बच रहा है तो हम उपर वाले वो थोड़ा सीधा लिख देते हैं X1 प्लस X2 बाईटू और इसको भी सीधा लिख देते हैं Y1 प्लस Y2 बाईटू y2 plus y1 लिखिए या y1 plus y2 लिखिए, कोई इसमें लिकत नहीं है. तो यह आपका हो गया, अब यह क्या हुआ? अब यह मध्य बिंदू है. तो यह मध्य बिंदू के लिए सूतर हो गया, ठीक है? और मद्ध बिंदू के अलाबा कोई भी बिंदू हो तो ये फार्मूला हो गया तो इस फार्मूले की सहायता से हम लोग प्रशाणली 7.2 को हल करेंगे ठीक है एक और इसमें टॉपिक पर थोड़ा साम डिस्कस करना चाहेंगे इक और टॉपिक पर तो इसके लिए हम चाहेंगे कि आप पॉलिस का स्क्रीन सॉप ले लिजिए फिर हम बात करते हैं उस पर ठीक है ले लिजिए तो हम बस इतना मिटाएंगे इतना मिटाने से हो जाएगा ठीक है एक सब दाता है केंद्रक केंद्रक किसे कहते हैं थोड़ा समझ लिजिए जैसे मान लिजिए एक त्रिभूज है ठीक है एक त्रिभूज है यहाँ बिंदु A हो गया यहाँ बिंदु B हो गया यहाँ बिंदु C हो गया बिन्दु ए का जो निर्देशांख है मान लिजिए x1 y1 हो गया इसका x2 y2 हो गया और इसका x3 y3 हो गया ठीक है हम बात करें केंद्रक की चुकित तिर्भूज है इसके तीनों सिर्षों के कुछ न कुछ निर्देशांख होंगे तो एक को हम x1 y1 मान लिए दूसरे को x2 y2 मान लिए और तीसरे को x3 y3 मान लिए तो अब हम केंद्रक को थोड़ा समझते हैं आप जानते हैं माधिका के बारे में क्लास 9 में पढ़े होंगे माधिका माधिका का मतलब होता है कि हम त्रिभूज के किसी सिर्ष से सामने वाले भूजा के मध्विंदु को मिला दे तो ये कहलाएगा माधिका तो एक त्रिभूज में तीन सिर्ष होता है तो तीन माधिका बन जाता है अब इस सिर्ष से सामने वाले भूजा के मधविंदु को मिला देंगे ते भी एक माधिका बनेगा और इस सिर्ष से सामने वाले भूजा के मदी बिंदु को मिलाएंगे ते गें भी क्या बनेगा जिस बिंदु पर आपस में प्रतिशियत करते हैं आपस में कारती है उस बिंदु को हम बोलते हैं केंद्रक यह जो बिंदु है न इसी को हम के निर्देसांग दिये गए हो और उस कंडिशन में पूछ दे कि इस त्रिभूज का त्रिभूज के क्यंद्रक का निर्देसांग क्या होगा तो क्यंद्रक का निर्देसांग होता है त्रिभूज का क्यंद्रक बराबर क्यंद्रक का निर्देशांग होता है जहां से देखिएगा x1 प्लस x2 प्लस x3 x1 प्लस x2 प्लस x3 by 3 कमा y1 प्लस y2 प्लस y3 y1 प्लस y2 प्लस y3 बटा 3 तो यह है आपके क्यंद्रक का निर्देशांग ठेक है तो क्यंद्रक समझ के किसे बोलते हैं कि त्रिभूज की तीनों माधिकाएं जहां एक दूसरे को प्रतिशेद करती हैं काटती हैं उसी को हम क्या बोलते हैं क्यंद्रक बोलते हैं और क्यंद्रक का निर्देशांग होता है x1 प्लस x2 प्लस x3 by 3 y1 प्लस y2 प्लस y3 by 3 तो आप इसका एक्स्क्रिंस और ले लिजे और अब हम शुरू करेंगे प्रशनावली 7.2